Under the sea, समुंद्र के अंदर, अब हम उन इंसेक्ट्स या उन जानवरों के बारे में पढ़ेंगे, जो कहां रहते हैं, पानी के अंदर रहते हैं, सबसे पहले क्राब, क्राब किसे कहते हैं, केकड़े को कहते हैं, then डॉल्फिन, फिश, फिश मतला मचली, मचली कहां रहती है, पा बहुत बड़ी मचली होती है, it is very dangerous, then टर्टल, टर्टल हम कहते हैं, पच्छुए को, ये कहां रहता है, समुंद्र के अंदर भी रहता है, और पानी के बहार भी रहता है, then स्टार्फिश, स्टार्फिश बिलकुल स्टार की तरह लगती है, after the jellyfish, starfish, jellyfish, shark, ये सब क्या है, different type of fishes है, then octopus, you know, octopus की कितनी legs होती है, eight legs होती है, then coral, walrus, squid, lobster, बच्चों, ये जितने भी different type के animals है, ये कहां पाये जाते हैं, ये सब समुंद्र के अंदर पाये जाते हैं, आपने normal कभी shark को देखा है, या starfish को देखा है, नहीं, ये सब हमें कहां देखने को मिलते हैं, C के अंदर, मतलब समुंद्र के अंदर